नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप यहां पे Online Course के अंदर एनरोलमेंट करेंगे और कैसे आप Online Course को यूज़ कर सकते हैं। हाँ जी दोस्तों, कैसे आप Online Course को बाय करेंगे और कैसे यूज़ होगा Online Course का, कैसे आपको यहाँ पे कोर्स डैशबोर्ड का यूज़ करना है Online Course के अंदर। तो इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। सबसे पहले दोस्तों आपको हमारी इस Website पे आ जाना होगा। जैसे कि इस Website पे मैं आ गया और यहाँ से मान के चलिए आप Online Course ले रहे हैं तो Online Course के इस पेज पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे बहुत सारे हमारे ऑनलाइन कोर्सेस हैं, ठीक है। जो भी आपको कोर्स पसंद आता है कि हाँ मुझे ये वाला कोर्स लेना है, तो सबसे पहले क्या करना है, उस कोर्स पे जाके क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल के लिए मान के चलिए कि GST audit annual return का कोर्स मुझे लेना है, तो क्या करूँगा मैं, इस पर क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करने के बाद जो कोर्स है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको कोर्स की डिटेल दिखेगी। यहाँ पे देखते हैं राइट हैंड साइड में कोर्स की डिटेल दिख जाती है कि आ, क्या क्या मटेरियल मिलेगा। ये तो समझ में आ गया आपको कि हाँ कोर्स मुझे लेना है, कोर्स की सारी डिटेल्स मुझे समझ में आ गई। तो अब आपको सिंपली ऐड टू कार्ट पे जाना है। ऐड टू कार्ट पे क्लिक करेंगे। अब ये बोलता है कि लॉगिन करो। लॉगिन करने के लिए यूज़र आईडी एंड पासवर्ड चाहिए होगा। तो सबसे पहले माई अकाउंट में जाना होगा इसके लिए, और लॉगिन पे जाके आप अपने आप को रजिस्टर्ड करोगे, क्योंकि पहले रजिस्टर्ड करोगे तभी आप यहाँ पे लॉगिन कर पाओगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर्ड का ऑप्शन आता है। रजिस्टर्ड के ऑप्शन में सबसे पहले आपको यूज़र नेम लिखना है, जो भी आप यूज़र नेम रखना चाहते हैं। फिर आप यहाँ पे लिखेंगे मेल आईडी, फिर अपना एक बनाएंगे पासवर्ड। पासवर्ड बनाने के बाद यहाँ पे एक रजिस्टर्ड का बटन दिखता है, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो जैसे ही रजिस्टर्ड के बटन पे क्लिक करेंगे आपका जो अकाउंट है वो रजिस्टर्ड हो जाएगा। फिर जो भी आपने पासवर्ड बनाया है उसका यूज़ करते हुए, मेल आईडी का यूज़ करते हुए लॉगिन कर लेंगे। जैसे मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड हूँ तो मैंने अपने यहाँ मेल आईडी लिख लिया। अब चलिए पासवर्ड लिख लेते हैं। पासवर्ड लिख लिया मैंने यहाँ पे। अभी लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करते के साथ ही लॉगिन हो जाएगा हमारा अकाउंट। देख सकते हैं my account हो आ गया और लॉगिन हो गया अकाउंट। लॉगिन अकाउंट होते के साथ ही ऐसे आपको डिटेल दिख जाएगी। अभी आपको क्या करना है, सिंपली Online Course पे आएंगे, क्योंकि आप रजिस्टर्ड हो चुके हो। आप रजिस्टर्ड होने के बाद जिस कोर्स को हमने लेना था उस कोर्स पे आएंगे। जैसे कि मुझे लेना है GST audit annual return, इस पर मैंने क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद मैंने ऐड टू कार्ट पे क्लिक किया था, ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर दिया। ऐड टू कार्ट पे क्लिक करने के बाद ऐड टू कार्ट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं जो भी ऑर्डर आप ऐड करेंगे, जो भी जिस भी कोर्स को आपने ऐड टू कार्ट किया होगा वो ऐड हो जाएगा। तो पहले भी मैंने बहुत सारे कोर्स को ऐड किया था, जैसे कंप्यूटेक्स का भी ऐड किया हुआ है, इसको हटा देता हूँ, ठीक है। अगर दो कोर्स इकट्ठा लेने हैं तो ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर दोगे तो वो कोर्स आपका एक इसमें ऐड हो जाएगा। क्लियर टैक्स का लेना है तो वो कर सकते हैं, मैं हटा देता हूँ, क्लियर टैक्स का मुझे नहीं चाहिए।
जीएसटीपी एग्ज़ाम का लेना है तो वो कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे हटा दिया। ठीक है, जो भी कोर्स लेना है दोनों को आपको इकट्ठा ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर देना है। ऐड टू कार्ट पे क्लिक करने के बाद आपके कार्ट में वो ऐड हो जाएगा, जैसे कि देख सकते हैं ये ऐड हो गया। और उसके बाद कोई भी आपको जो कूपन दिया जाता है उस कूपन कोड को आप यहाँ पे लिख सकते हैं, उस कूपन कोड को अप्लाई कर सकते हैं। अभी जैसे कि बात करें तो यहाँ पे हमारे पास जो ऑफ़र चल रहा है अभी क्रिसमस सेल्स ऑफ़र चल रहा है, तो अगर आपको ऑफ़र की डिटेल्स भी चाहिए कि हाँ क्या ऑफ़र चल रहा है, क्या मुझे कूपन मिल पाएगा या डिस्काउंट मिल पाएगा, तो आप चाहे तो इस नंबर पे कॉल कर सकते हो या फिर पेन ड्राइव कोर्स का एक पेज है, इस पे आ जाओगे, यहाँ पे कोड की डिटेल्स मिल जाएगी। यहाँ पे बैनर दिखेगा दोस्तों, अगर कोई ऑफर होगा तो फ्रंट पेज पे ही बैनर दिख जाएगा। ये देख सकते हैं, जैसे बात करें यहाँ पे जो ऑफर चल रहा है वो क्रिसमस सेल्स ऑफर चल रहा है फिफ्टी प्लस टेन परसेंट का, और ये कूपन कोड आप लगाएंगे क्रिसमस टेन का तो आपका दस परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। फिफ्टी परसेंट का कोर्स पे पहले से डिस्काउंट है और दस परसेंट का एडिशनल मिल जाएगा। ये कोड लिख दिया दोस्तों। अभी आपको क्या करना है, अप्लाई कूपन कोड पे क्लिक करना है। अप्लाई कूपन कोड पे क्लिक करेंगे तो जो डिस्काउंट है वो लेस हो जाएगा। देख सकते हैं क्रिसमस कूपन कोड अप्लाई हो गया और चार सौ पचास रुपये का डिस्काउंट मिल गया मुझे। अब जीएसटी लगने के बाद टोटल अमाउंट ये पे करना है। देखो ध्यान रखना, हमारी फ़ीस के अंदर जीएसटी भी लगता है क्योंकि Professional फ़ीस होती है हमारी, तो इसमें जीएसटी भी ऐड होगा। तो ये अमाउंट प्लस इसमें हो गया GST add, total amount pay करना है। अभी क्या करना है, प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करेंगे। ठीक है, अगर आपको यहाँ पे जीएसटी का क्रेडिट चाहिए होगा तो यहाँ पे कंपनी नेम के अंदर आप कंपनी नाम लिख देना। ठीक है, जो भी कंपनी नेम है उसका अगर आपको क्रेडिट चाहिए तो जैसे कि एक्स वाई जेड कंपनी का नाम लिख दिया और अपनी एड्रेस की डिटेल भरने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको कंपनी नेम के अंदर ही जो भी आपका जीएसटी नंबर है वो आप यहाँ पे जीएसटी नंबर लिख देना, आपको जीएसटी का क्रेडिट मिल जाएगा, नाम और यहाँ पे कंपनी का जीएसटी नंबर। ठीक है, और जो आपका एड्रेस है वो एड्रेस फिल कर देना। जो एड्रेस आप प्रोवाइड कराओगे उसी एड्रेस पे जो प्रिंटेड बुक्स है वो आपको मिलेगी। ये डिटेल भरने के बाद आपको क्या करना है, प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करना है। प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद पेमेंट का एक गेटवे ओपन होगा, वहाँ से आपको पेमेंट करनी है। जैसे ही पेमेंट करोगे हमारे इधर से कंफर्मेशन जाएगी, फिर उसके बाद कोर्स को एक्सेस कर सकते हो। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे एक्सेस करना होगा। ठीक है, अभी आ गया पेमेंट गेटवे। पेमेंट गेटवे के अंदर बहुत सारे पेमेंट्स के ऑप्शन है, जैसे कार्ड का यूज़ करके पे कर सकते हो, यूपीआई क्यूआर कोड है, नेट बैंकिंग है, वॉलेट का यूज़ करना है जैसे फ्री चार्ज या पेज ऐप का यूज़ करके कर सकते हो, ईएमआई का ऑप्शन है, ठीक है, पे लेटर का ऑप्शन भी है, पे लेटर जो आईसीआईसीआई बैंक प्रोवाइड करती है, एचडीएफसी बैंक, उसका यूज़ करके आप पे कर सकते हो। ठीक है, अगर कार्ड का यूज़ करके पे करना है तो कार्ड को सेलेक्ट करके आप पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा आपका ऑर्डर जो है वो कंफर्म हो जाएगा। फिर आपको क्या करना होगा, सिंपली माय अकाउंट में जाके कोर्स डैशबोर्ड का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आना है आपको।
आपको आने के बाद कोर्स डैशबोर्ड में आपको जो आपने एनरोल किया है कोर्स, Enroll Course के अंदर दिख जाएगा, जिस भी कोर्स में आपने एनरोल किया हुआ है। जैसे कि देख सकते हैं मैंने बहुत सारे कोर्सेज में एनरोल किया है, जैसे Tax Audit है, कंप्यूटेक्स का कोर्स है, जीएसटी प्रैक्टिशनर है, इनकम टैक्स है, जीएसटीपी एग्जाम है, टीडीएस का कोर्स है। जो भी कोर्स आपने एनरोल किया होगा उसमें आपको दिख जाएगा। लेकिन उससे पहले क्या होगा, आपको परचेज हिस्ट्री में जाके चेक करना पड़ेगा कि कोर्स का क्या स्टेटस है, जो मैंने पेमेंट कर दी है उसका क्या स्टेटस है। तो परचेज हिस्ट्री में दिखाएगा, अगर कंप्लीट हो जाएगा तो वहाँ पर वो कंप्लीट दिखाएगा, अगर पेंडिंग होगा तो पेंडिंग में दिखाएगा। जैसी पेमेंट कंप्लीट हो जाए आपको एक काम और भी करना है, ये व्हाट्सअप का आइकन है, यहाँ पे आपको अपनी पेमेंट रिसीट्स भेजनी है, ठीक है। इस व्हाट्सएप पे पेमेंट रिसीट्स भेजोगे या फिर इस नंबर पे कॉल करके कंफर्म कर सकते हो कि हमारी मेरी पेमेंट अप्रूव हो गई कि नहीं। पेमेंट अप्रूव होने के बाद Enroll Course के अंदर आपका कोर्स दिख जाएगा, ठीक है। जैसे कि देख सकते हैं ये है मेरे पास Enroll Course के अंदर मेरा कोर्स दिख रहा है, ठीक है। तो अब कोर्स को कैसे प्ले करना है, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं इसके अंदर चैप्टर अनलॉक हो जाता है जैसे ही आपका Enroll Course में दिखेगा। पेमेंट करने के बाद जो चैप्टर लॉक थे वो अनलॉक हो जाएंगे। जैसे कंप्यूटर का कोर्स मैंने ओपन किया, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या करना है, स्टार्ट योर कोर्स का बटन दिखेगा आपको। मैंने एक दो चैप्टर चलाए हुए हैं इसलिए कंटिन्यू कोर्स का ऑप्शन दिखता है। स्टार्ट योर कोर्स का यहाँ पे आपको बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करना होगा आपको। इस प्रकार से देख सकते हैं आपकी क्लासेस ओपन हो जाएगी, सभी जो चैप्टर लॉक थे वो अनलॉक हो जाएंगे। देख सकते हैं अनलॉक हो गया। यहाँ से आप देख सकते हैं जैसे इनकम टैक्स का है ये, ठीक है, टीडीएस का है ये, ये टीसीएस का है, ये Tax Audit का है, फाइलिंग ऑफ Tax Audit, ये देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप हमारी website पे आके कोर्स को प्ले कर सकते हो। कोई क्वेश्चन रहता है ब्राउज क्यू एन ए पे क्लिक करके अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो। अटैचमेंट भेजना है, यहाँ से अटैचमेंट भी भेज सकते हो। चाहे तो आप डायरेक्टली भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, व्हाट्सअप का आइकन दिखता है यहीं पे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछोगे, यहाँ से आपको आंसर मिल जाएगा। कंप्लीट लेसन हो जाए तो इस पर क्लिक कर देना है, आपका जो भी लेसन कंप्लीट होगा उस पर टिक हो जाएगा। फिर नेक्स्ट लेसन पे ऐसे इस प्रकार से कंप्लीट लेसन पे ग्रीन से टिक हो जाएगा, फिर नेक्स्ट लेसन को आप देख सकते हो। तो समझ गए दोस्तों, ऐसे आपको हमारी website पे आके कोर्स को बाय करना है और कोर्स को यूज़ करना है। कोई भी डाउट रहता है, कोई भी प्रॉब्लम रहती है, डिस्काउंट के बारे में पूछना है, फीस के बारे में पूछना है, तो बेझिझक आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं जो टॉप में आपको फ़ोन नंबर दिखाई दे रहा है। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।